नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the Knowledge Plaza में। तो जैसा कि आपको पता है, ये हमारी Zoology की तीसरी क्लास है और हमारी Zoology की दो क्लासेस हो चुकी हैं, जिसमें पिछली क्लास में हम रक्त वाला जो पोर्शन था Zoology का उसको कंप्लीट किए थे। और आज जो हमारा टॉपिक है amoeba, paramecium, tapeworm and Ascaris, जिसमें हम सबसे पहले अमीबा को डिस्क्राइब करेंगे। तो पहले अमीबा का हम क्लासिफिकेशन पढ़ लेंगे। तो अमीबा का जो किंगडम है, जिसे जगत कहते हैं, वो प्रोटिस्टा है। और फाइलम जिसे संघ कहते हैं, वो प्रोटोजोआ है। नेक्स्ट है क्लास, जिसे वर्ग कहते हैं, वो सार्कोडेना है या राइजोपोडा। नेक्स्ट है ऑर्डर, जिसे गण कहते हैं, वो लोबोसिया है। नेक्स्ट है जीनस, जो अमीबा का जो जीनस है वो अमीबा है। और नेक्स्ट है स्पीसीज, प्रोटियस स्पीसीज है इसकी। तो जो अमीबा का जंतु वैज्ञानिक नेम है वो अमीबा प्रोटियस हो जाएगा। अमीबा का जंतु वैज्ञानिक नेम क्या है? अमीबा प्रोटियस। जो प्रोटोजोआ संघ में जो जंतु आते हैं वो अमर जंतु होते हैं। और जो प्रोटोजोआ संघ है इसमें लगभग पचास हज़ार प्रजातियों को खोजा गया है। अब तक पचास हज़ार प्रजातियों को खोजा गया है। चलिए आगे चलते हैं। अब पहला क्वेश्चन है हमारा, अमीबा का जंतु वैज्ञानिक नेम क्या है? तो अमीबा का जंतु वैज्ञानिक नेम है अमीबा प्रोटियस। अमीबा प्रोटियस इसका जंतु वैज्ञानिक नेम है। नेक्स्ट है अमीबा जंतु है। अमीबा एक कोशिकीय यूकैरियोटिक सर्वाहारी बहुपदीय, जिसे पॉलीपोडियल कहते हैं, परपोषी, स्वतंत्र जीवी, मृतोपजीवी, परजीवी होता है। अमीबा कैसा जंतु है? एक कोशिकीय यूकैरियोटिक सर्वाहारी बहुपदीय पॉलीपोडियल परपोषी स्वतंत्र जीवी मृतोपजीवी तथा परजीवी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमें अमीबा एक जंतु है। अमीबा एक सूक्ष्मदर्शी जंतु है। अमीबा सूक्ष्मदर्शी जंतु क्यों? क्योंकि हम इसको सिर्फ सूक्ष्मदर्शी की सहायता से ही देख पाते हैं, इसलिए इसको सूक्ष्मदर्शी जंतु भी माना जाता है। नेक्स्ट है हमारा अमीबा का परिमाप होता है वो ढाई सौ से छः सौ माइक्रोन होता है। अमीबा का जो परिमाप होता है ढाई सौ से छः सौ माइक्रोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा में गमन होता है वो सीडोपोडिया के द्वारा अमीबा में गमन होता है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अमीबा में गमन होता है सीडोपोडिया के द्वारा। पूछा जाता है अमीबा में किस प्रकार का गमन होता है या कैसा गमन पाया जाता है, गमन गमन किसके द्वारा होता है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं। तो सीडोपोडिया के द्वारा होता है।
नोट करके लिखिए आप लोग। अमीबा के अग्रभाग पर बनते हुए पैर दिखाई देते हैं। लिखिए, अमीबा के अग्रभाग पर बनते हुए पैर दिखाई देते हैं तथा पिछले भाग पर नष्ट होते हुए पैर दिखाई देते हैं। जब अमीबा चलता है तो उसके अग्रभाग पर क्या होता है, पैर बनते हुए दिखाई देते हैं और पिछले भाग जो है उस पर नष्ट होते हुए दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है हमारा अमीबा के पिछले भाग को कहते हैं। जो अमीबा का पिछला भाग होता है उसको क्या कहते हैं, तो यूरोइड कहा जाता है। अमीबा के जो पिछले भाग है उसको क्या कहा जाता है, यूरोइड। अमीबा के पिछले भाग को यूरोइड कहा जाता है। अमीबा का आकार होता है अनिश्चित। अमीबा का आकार होता है अनिश्चित। अमीबा का कोई भी आकार नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमीबा में गमन का सर्वमान्य मत किस वैज्ञानिक ने दिया था? मास्ट एवं पेंटिन ने 1926 में। मास्ट एवं पेंटिन ने अमीबा में गमन का सर्वमान्य मत दिया था। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। अमीबा में गमन का सर्वमान्य मत किस वैज्ञानिक ने दिया था? मास्ट एवं पेंटिन ने 1926 में, 1926 में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा गमन का सर्वमान्य मत है सोल एवं जेल। ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। अमीबा गमन का सर्वमान्य, अमीबा में जो गमन का सर्वमान्य मत है सोल एवं जेल। अमीबा में गमन का सर्वमान्य मत है सोल एवं जेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में गमन का संकुचनशील मत किसने दिया था? तो हीजमान ने दिया था संकुचनशील मत। अमीबा में जो गमन का संकुचनशील मत दिया था वो हीजमान नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने दिया था। अमीबा में संकुचनशील मत, गमन का जो संकुचनशील मत है हीजमान नामक वैज्ञानिक ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अमीबा में लुढ़काव मत किस वैज्ञानिक ने दिया था? अमीबा में लुढ़काव मत किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो जेनिंग्स नामक एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने अमीबा में गमन का लुढ़काव मत दिया था। अमीबा में गमन का लुढ़काव मत जेनिंग्स ने दिया था। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको टिक कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में गमन का फव्वारा मत, अमीबा में गमन का फव्वारा मत किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो एलेन ने दिया था 1952 में, उन्नीस सौ बासठ में दिया था। फव्वारा मत जो है अमीबा में गमन का फव्वारा मत एलेन नामक वैज्ञानिक ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा में गमन का संकुचन द्रव संचालित मत, अमीबा में गमन का संकुचन द्रव संचालित मत किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो रेनाल्डी एवं जहान ने दिया था। रेनाल्डी एवं जहान ने दिया था। अमीबा में गमन का संकुचन द्रव संचालित मत किसने दिया था? अमीबा में, अमीबा में गमन का संकुचन द्रव संचालित मत किसने दिया था? रेनाल्डी एवं जहान ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा का कोशिका द्रव्य कितने भागों में विभाजित होता है? क्वेश्चन पूछा जाता है अमीबा का कोशिका द्रव्य कितने भागों में विभाजित होता है, तो दो भागों में विभाजित होता है, एक एंडोप्लाज्म, दूसरा है ectoplasm. Ectoplasm and endoplasm. Ectoplasm होता है उसको हिंदी में हम बाह्य द्रव्य कहते हैं और एंडोप्लाज्म होता है उसको अंतःद्रव्य कहते हैं। एंडोप्लाज्म होता है उसको अंतःद्रव्य कहते हैं। बाह्य द्रव्य एक्टोप्लाज्म क्या होता है? यह पारदर्शी होता है। एक्टोप्लाज्म जो होता है पारदर्शी होता है। एंडोप्लाज्म से अंतःद्रव्य कहते हैं, यह अर्ध पारदर्शी होता है। जो अंतःद्रव्य होता है एंडोप्लाज्म ये अर्ध पारदर्शी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, <coughs> सॉरी, जल में जल में एक परसेंट ऑक्सीजन पाई जाती है। इस क्वेश्चन को आप नोट करके लिख लीजिए, जल में एक परसेंट ऑक्सीजन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अमीबा केंद्रक की संख्या है। अमीबा में केंद्रक की संख्या है तो एक पाई जाती है। अमीबा के में केंद्रक की संख्या कितनी होती है? एक होती है। क्वेश्चन पूछा जाएगा अमीबा में कितने केंद्रक पाए जाते हैं या केंद्रों की संख्या कितनी होती है, तो एक केंद्रक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमी एंट अमीबा में एक से अधिक केंद्रक पाए जाते हैं। अमीबा होता है उसमें एक ही केंद्रक पाया जाता है, लेकिन एक एंट अमीबा होता है उसमें एक से अधिक केंद्रक पाए जाते हैं, एक से अधिक न्यूक्लियस या केंद्रक पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दांत का पायरिया, दांत का पायरिया रोग, दांत का पायरिया रोग एंट अमीबा जिंजिवेलिस प्रोटोजोआ द्वारा होता है। जो दांत में पायरिया रोग लग जाता है वो एंट अमीबा जिंजिवेलिस नामक प्रोटोजोआ द्वारा होता है। दांत का जो पायरिया रोग एंट अमीबा जिंजिवेलिस नामक प्रोटोजोआ द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों में पेचिश रोग, बच्चों में पेचिश रोग एंट अमीबा हिस्टोलिटिका प्रोटोजोआ द्वारा होता है। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका प्रोटोजोआ द्वारा बच्चों में पेचिश रोग होता है। और जो पायरिया रोग होता है एंट अमीबा जिंजिवेलिस प्रोटोजोआ द्वारा होता है। और जो बच्चों में पेचिश रोग होता है, बच्चों में पेचिश रोग एंट अमीबा हिस्टोलिटिका द्वारा प्रोटोजोआ द्वारा होता है। अमीबा का शरीर शारीरिक स्तर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अमीबा का शारीरिक स्तर होता है तो वो जीव द्रव्यीय स्तर का होता है। अमीबा का जो शारीरिक स्तर होता है जीव द्रव्यीय स्तर का होता है। अमीबा में पाई जाने वाली धानियाँ हैं। अमीबा में कितने प्रकार की धानियाँ पाई जाती हैं या कौन कौन सी धानियाँ पाई जाती हैं, तो अमीबा में तीन प्रकार की धानी पाई जाती हैं। एक होती है खाद्य धानी, जलधानी और तीसरी होती है संकुचनशील धानी। खाद्य धानी एंडोप्लाज्म में पाई जाती हैं, खाद्य धानी और जलधानी, खाद्य धानी और जलधानी ये एंडोप्लाज्म में पाई जाती हैं। और तीसरी जो संकुचनशील धानी होती है वो एक्टोप्लाज्म में पाई जाती है।
तीसरी जो संकुचनशील धानी होती है वो एक्टोप्लाज्म में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अमीबा में संकुचनशील धानी की संख्या होती है। तो अमीबा में संकुचनशील धानी की संख्या एक ही होती है। अमीबा में संकुचनशील धानी की संख्या एक ही होती है। ये एक्टोप्लाज्म में पाई जाती है, ये भी ध्यान रखना है आपको, ये एक्टोप्लाज्म में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा में संकुचनशील धानी का कार्य है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा अमीबा में संकुचनशील धानी का कार्य है तो परासरण नियमन या जल नियमन, ऑस्मो रेगुलेशन करना, परासरण नियमन या जल नियमन, ऑस्मो रेगुलेशन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पोषण की दृष्टि से अमीबा जंतु है। क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पोषण की दृष्टि से जो अमीबा जंतु है होलोजोइक जंतु संभोजी, कभी कभी लिख देते हैं जो इंग्लिश का टर्म होलोजोइक है उसको ही हिंदी में लिख देते हैं, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। जंतु संभोजी ऐसे भी लिख के आ सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा में भोजन का पाचन होता है खाद्यदानी द्वारा। अमीबा में जो भोजन का पाचन होता है वो खाद्यदानी के द्वारा होता है। अमीबा में भोजन का पाचन होता है खाद्यदानी के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, खाद्यदानी का माध्यम होता है। जो अमीबा में खाद्यदानी पाई जाती है उसका माध्यम होता है तो अम्लीय बाद में क्षारीय होता है, पहले अम्लीय बाद में क्षारीय होता है। अमीबा में जो खाद्यदानी का माध्यम होता है पहले अम्लीय होता है बाद में क्षारीय होता है। अमीबा में भोजन का पाचन पहले अम्लीय बाद में, पहले अम्लीय माध्यम में उसके बाद में क्षारीय माध्यम में। जैसा कि आपको पहले बताया गया है, जो खाद्यदानी का माध्यम होता है अम्लीय होता है बाद में क्षारीय होता है। खाद्यदानी का माध्यम जो पहले होता है अम्लीय बाद में क्षारीय हो जाता है। ऐसे नीचे बताया गया है, अमीबा में भोजन का पाचन पहले अम्लीय माध्यम में उसके बाद क्षारीय में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किस विधि द्वारा होता है? अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किस विधि द्वारा होता है? तो अमीबा में भोजन का जो अंतर्ग्रहण होता है उसके लिए कई विधियां हैं। एक होती है आयात जिसे इम्पोर्ट कहते हैं, दूसरी होती है अंतर्वलन जिसे इन्वेजिनेशन कहते हैं, अंतर्वलन जिसे इन्वेजिनेशन कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा जो तीसरी होती है परिभित्तीकरण, परिभित्तीकरण सरकमवैलेशन कहते हैं जिसे, सरकमवैलेशन, सरकमवैलेशन परिभित्तीकरण होती है तीसरी विधि। जो भोजन को अंतर्ग्रहण करने की अमीबा में तीन विधियां होती हैं, आयात, इंपोर्ट, अंतर्वलन, इन्वेजिनेशन, परिभित्तीकरण, सरकमवैलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमीबा में कौन सा श्वसन पाया जाता है? तो अमीबा में किस प्रकार का श्वसन पाया जाता है? ऑक्सी श्वसन पाया जाता है, ना कि अनॉक्सी श्वसन। अमीबा में किस प्रकार का श्वसन पाया जाता है? क्वेश्चन पूछा जाएगा, अमीबा में किस प्रकार का श्वसन पाया जाता है? तो अमीबा में ऑक्सी श्वसन पाया जाता है। अमीबा प्रायः पाया जाता है। क्वेश्चन पूछा जाएगा, अमीबा प्रायः पाया जाता है।
तो स्वच्छ जल में। अमीबा सिर्फ स्वच्छ जल में ही पाया जाता है। अमीबा सिर्फ स्वच्छ जल में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में श्वसन के लिए ऑक्सीजन का स्रोत है। तो अमीबा में श्वसन करने के लिए ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? विदाउट ऑक्सीजन के तो श्वसन होगा नहीं, तो अमीबा में श्वसन करने के लिए ऑक्सीजन का स्रोत जल है। ठीक है, अमीबा में श्वसन की क्रिया होती है कोशिका झिल्ली या शरीर की सतह द्वारा। अमीबा में जो श्वसन की क्रिया होती है वो कोशिका झिल्ली या शरीर की सतह द्वारा होती है। अमीबा में जो श्वसन की क्रिया होती है वो अमीबा के कोशिका झिल्ली होती है उसके द्वारा होती है या शरीर की सतह द्वारा होती है। अमीबा में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो कोशिका झिल्ली या शरीर की सतह द्वारा होता है। अमीबा में उत्सर्जन और श्वसन की जो क्रियाएं होती हैं जो दोनों कोशिका झिल्ली और शरीर की सतह द्वारा होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा का उत्सर्जी पदार्थ है अमोनिया। इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन होना है, जो अमीबा का उत्सर्जी पदार्थ है वो अमोनिया है। अमीबा का उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया है। ऐसे जंतु जो उत्सर्जन के रूप में अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं वो कहलाते हैं अमोनोटेलिक, वो अमोनोटेलिक जंतु कहलाते हैं। साधारण शब्दों में समझ लीजिए, जो जंतु अमोनिया के रूप में उत्सर्जन करते हैं, जो जंतु अमोनिया के रूप में उत्सर्जन करते हैं वो अमोनोटेलिक कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रिप्रोडक्शन ऑफ अमीबा। अमीबा में जो जनन होता है वो किन किन विधियों द्वारा होता है? अब अमीबा में केवल अलैंगिक जनन पाया जाता है, लैंगिक जनन इसमें नहीं पाया जाता है। अमीबा में केवल अलैंगिक, अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन पाया जाता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है, ना कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो जो अमीबा में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियां हैं, एक है द्विविखंडन जिसे बाइनरी फिशन कहते हैं, दूसरी है पुटीभवन जिसे इंसिस्ट फॉर्मेशन कहते हैं, नेक्स्ट है बीजाणु जनन जिसे स्पोरुलेशन कहते हैं, बीजाणु जनन स्पोरुलेशन कहते हैं, नेक्स्ट है संयुग्मन जिसे कंजुगेशन कहते हैं, पांचवी पुनरुद्भवन। पहले पढ़ेंगे हम द्विविखंडन जिसे बाइनरी फिशन कहते हैं। <coughs> सॉरी, बाइनरी फिशन या द्विविखंडन यही अमीबा में जनन की सामान्य एवं सर्वोत्तम विधि होती है। जो बाइनरी फिशन या द्विविखंडन होती है अमीबा में जनन की सर्वोत्तम एवं सर्वमान्य विधि मानी जाती है या सामान्य एवं सर्वोत्तम विधि मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये केवल अनुकूल परिस्थितियों में होता है। द्विविखंडन अमीबा में या बाइनरी फिशन केवल अनुकूल, अनुकूल परिस्थितियों में होता है। नेक्स्ट है, इसे पूरा होने में आधा घंटा का समय लगता है। जो द्विविखंडन या बाइनरी फिशन होता है अमीबा में, इसे पूरा होने में लगभग आधा घंटा लग जाता है। यही समसूत्री विभाजन के समान होता है। जो द्विविखंडन या बाइनरी फिशन अमीबा में होता है द्विविखंडन या बाइनरी फिशन के द्वारा जो जनन होता है ये समसूत्री विभाजन के समान होता है। नेक्स्ट है हमारा पुटीभवन। नेक्स्ट है हमारा पुटीभवन, जिसे इंसिस्ट फॉर्मेशन कहते हैं, जिसे इंसिस्ट फॉर्मेशन फॉर्मेशन कहते हैं। इस प्रकार का जनन केवल प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। इस प्रकार का जनन केवल प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। बाइनरी फिशन में क्या था, उस प्रकार का जनक होता है, सिर्फ उसमें वो अनुकूल परिस्थितियों में होता है, और पुटीभवन या इंसिस्टमेंट ये प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। इसे बहुविखंडन विधि भी कहा जाता है, इसे बहुविखंडन भी कहा जाता है। जो पुटीभवन या इंसिस्टमेंट होता है, encyst formation, sorry encyst formation, इसे बहुविखंडन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा बीजाणु जनन। बीजाणु जनन या स्पोरुलेशन कहते हैं इसको। यह केवल पर्यावरणीय अनुकूल परिस्थितियों में होता है। यह केवल पर्यावरणीय अनुकूल परिस्थितियों में होता है। यह केवल पर्यावरणीय अनुकूल परिस्थिति में होता है। अब हम पैरामीशियम में पढ़ेंगे अलैंगिक जनन। पैरामीशियम में अलैंगिक जनन की प्रमुख विधि है द्विविखंडन। क्वेश्चन पूछा जाएगा पैरामीशियम में जो अलैंगिक जनन है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रमुख विधि क्या है, वो द्विविखंडन या बाइनरी फिशन कहते हैं, बाइनरी फिशन कहते हैं। द्विविखंडन क्या है, यही पैरामीशियम में जनन की बहुप्रचलित विधि एवं सामान्य विधि है। इसे पूरा होने में दो से ढाई घंटे का समय लगता है। पैरामीशियम में जो बाइनरी फिशन द्विविखंडन होता है, इसे यह बहुप्रचलित एवं सामान्य विधि है और इसे पूरा होने में लगभग दो से ढाई घंटे लग जाता है। यह केवल अनुकूल अनुकूल परिस्थितियों में होती है, अनुकूल परिस्थितियों में होती है। जो द्विविखंडन या बाइनरी फिशन जो विधि होती है पैरामीशियम में रिप्रोडक्शन की, ये केवल अनुकूल परिस्थितियों में होती है। ये समसूत्री कोश के विभाजन के समान होती है। ये आपको पहले भी अमीबा में बता दिया गया है। यह केवल समसूत्री कोश के विभाजन के समान होती है और अनुकूल परिस्थितियों में होती है। प्रतिकूल परिस्थितियों में क्या होती है, अमीबा में होती है वो पुटीभवन होती है, इंसिस्ट फॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमीबा में लैंगिक जनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अमीबा में लैंगिक जनन ये किसके द्वारा होता है, अमीबा में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, अमीबा में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, तो अमीबा में लैंगिक जनन होता है संयुग्मन या कंजुगेशन, संयुग्मन या कंजुगेशन, संयुग्मन या कंजुगेशन यही दो सौ से ढाई सौ पीढ़ी बाद होता है। जो कंजुगेशन या संयुग्मन लैंगिक जनन अमीबा में वो होता है, ये लगभग दो सौ से ढाई सौ पीढ़ी बाद होता है पैरामीशियम में, सॉरी पैरामीशियम में। इस विधि में दो पैरामीशियम पास आकर कुछ समय के लिए चिपक जाते हैं तथा अनुवांशिक पदार्थों का आदान प्रदान करते हैं। इस कंजुगेशन विधि में क्या होता है, इसमें दो पैरामीशियम होते हैं और आपस में आकर कुछ समय के लिए चिपक जाते हैं और अपने जो अनुवांशिक पदार्थ हैं उनका एक दूसरे से आदान प्रदान करते हैं। यही कंजुगेशन या संयुग्मन है। नोट करके लीजिए, संयुग्मन के उपरांत पैरामीशियम में द्विविखंडन करने के लिए पुनः ऊर्जा प्राप्त हो जाता है। संयुग्मन के उपरांत पैरामीशियम में जो द्विविखंडन करने के लिए पुनः ऊर्जा प्राप्त हो जाती है। तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। तो आज इस इसमें मैं आपको पैरामीशियम और अमीबा क्लोज कराया हूँ और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको टैप वर्म और अमीबा अमीबा हो गया सॉरी टैप वर्म एस्केरिस कंप्लीट कराऊंगा। तो आज मैं यहीं पर विराम लेता हूँ अपनी वाणी का। तो नमस्कार, thank you, धन्यवाद।